निर्यात पर प्रतिबंध लगाने के बावजूद नहीं थमी गेहूँ में तेजी। जी हाँ, केंद्र सरकार ने 13 मई को गेहूँ के निर्यात पर रोक लगा दिया था। केंद्र सरकार ने स्थानीय स्तर पर गेहूँ के दामों को नियंत्रित करने के लिए ये फैसला उठाया, जिसके बाद गेहूँ के दामों में गिरावट भी आई। वहीं बीते दिनों केंद्र सरकार ने गेहूँ के दामों में और कमी लाने के उद्देश्य से गेहूँ के आटा समेत सूची सूजी और मैदा के निर्यात पर पूर्ण प्रतिबंध लगा दिया, लेकिन केंद्र सरकार के इस फैसले का असर फिलहाल बाजार पर दिखाई नहीं दे रहा। मसलन इस फैसले के बाद भी गेहूँ के दामों में कोई ज्यादा गिरावट दर्ज नहीं की गई और गेहूँ के दाम न्यूनतम समर्थन मूल्य से अधिक दिखाई दे रहे हैं। रूस और यूक्रेन युद्ध की वजह से मार्च में ही गेहूँ के दाम अधिक चल रहे हैं। मसलन उस दौरान 2500 से 2600 रुपए प्रति क्विंटल तक गेहूँ के दाम बढ़ गए। हालाँकि इस दौरान भारतीय गेहूँ विदेशों में निर्यात किया जा रहा था, जिसे देखते हुए केंद्र सरकार ने 13 मई को गेहूँ के निर्यात पर रोक लगा दी और इसके बाद गेहूँ के दामों में कुछ गिरावट आई और उसके बाद 2400 से 2500 रुपए प्रति क्विंटल गेहूँ के भाव दर्ज किए गए। वहीं आटा और सूजी के निर्यात पर स्थायी रोक के बाद मध्य प्रदेश, राजस्थान समेत कई मंडियों में गेहूँ के दाम चौबीस सौ रुपये प्रति क्विंटल से अधिक दर्ज किए गए। गेहूँ का MSP दो हजार पंद्रह रुपये प्रति क्विंटल दर्ज किया गया है। एक तरफ जहाँ मंडी में गेहूँ का थोक भाव चौबीस सौ से अधिक दर्ज किया गया, तो वहीं दूसरी तरफ अगस्त महीने में गेहूँ का खुदरा भाव इससे अधिक देखने को मिला। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक अगस्त के महीने में इकतीस रुपये प्रति किलो से अधिक गेहूँ का औसत खुदरा दाम दर्ज किया गया। गेहूँ के दामों में तेजी का मुख्य कारण दरअसल उत्पादन में कमी आना है। असल में फरवरी और मार्च के समय में पहले बड़ी गर्मी की वजह से गेहूँ की फसल कई राज्यों में बर्बाद हो गई और इस वजह से उत्पादन में गिरावट होने का अनुमान लगाया गया। और कृषि मंत्रालय के आंकड़ों के अनुसार बीते वर्ष 109 मिलियन मीट्रिक टन गेहूँ का उत्पादन हुआ था और इस वर्ष 106 मिलियन मीट्रिक टन गेहूँ का उत्पादन होने का अनुमान है। वहीं अमेरिकी कृषि एजेंसी ने भारत का गेहूँ उत्पादन निन्यानवे मिलियन मीट्रिक टन होने का अनुमान लगाया है, जिसके चलते उम्मीद की जा रही है कि आगे भी कीमतों को सपोर्ट मिलता रहेगा और गेहूँ की कीमतों में फिलहाल कोई मंदी की गुंजाइश नहीं है। Bureau report, market times TV.